हेलो दोस्तो वेलकम बेक टी यूर चैनल दो द्राइंस्पिरेशन दोस्तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुज़ा यूस्पूल होने वाली है तो कि अगर आप नय मकान बना रहे हो बनाने वाले हो या अपने मकान में फिटिंग या वाइरिंग करने वाले हो तो क अच्छे से जो है इस वीडियो को देखते हुए अपने घर की वाइंग कर सकते हो वीडियो थोड़ी ची लंबी जरूर है दोस्तो लेकिन पूरी देखिएगा आप अच्छे से समझ जाओगे और अच्छी लगे तो लाइक और शेर इस वीडियो को जरूर कीजिएगा अब बहुत मैंने से दोस्तों वीडियो बनाई है सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैनल को दाकि मैं इस त्रेकिंग वीडियो जो है आपके लिए उन लेके आपर हूँ आयो दोस्तों आज के इस वीडियो के दारा मैं आपको बताऊंगा कि किस पगार से हम हमारे घर में जितने दोर और एक वासरूम है अब यह जो हमारे रूम से इन ही रूम में हमें इंवर्टर का कनेक्शन करना है तो किस पकार से कनेक्शन करेंगे दोस्तों देखेजिए दोस्तों जो हमारा घर होता है घर में जो हमारा मैं पाउस अपला याती है वो सीधह ही इलेक्रिक पॉल से हम हमारा जो इनर्जी मेटर होता है उसमें आती है उसके बार मैं यहां पर एक मैं डिस्टुपेशन बोल करते हैं जो हमारा मैं डिस्टुपेशन बोल होती है उसमें एक एक mcb एक rccb और कुछ single pole के mcb होते हैं ठीक है दोस्तों यह जो हमारे single pole के mcb है इनका उपयोग हम हर एक room को power supply देरेंग लिए करते हैं अब यह जो हमारे mcb है इन में हम फिर supply का connection करते हैं ठीक है और जो हमारे न्यूटल सप्लाई होता है उसको distribute कर निकली यहां पर हम एक न्यूटल बस बार का उपयोग करते हैं अब यहां पर जितने भी हमारे बल्ब है इसको चालू और बन करने के लिए यहां पर हमें एक switch का इस्तेमाल करेंगे इसी switch के दोवारा हम इस बल्ब को चालू और बन कर सकते हैं दोस्तों यह जो हमारा घर है इस घर में हमें inverter का भी connection करना है तो inverter का connection करने के लिए यहां पर हमें इंकमिंग पाउर बेल्टाइद देने के लिए हम यहाँ पर एक बेटरी का उपियोग करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो स्विच बोर्ड है इसमें हमें दो परकाट का पाउर सप्लाई लेके जाना है पहला तो मैंड़ पाउर सपलाई और दूसरा इन्वरेरर गाउर सपलाई तो किस पकार से हम connection करेंगे दोस्तों देख लिजे दोस्तों इस वीडियो को आप last तक देखेगा यदि आपको ये वीडियो पसंद आये तो प्लिस इस वीडियो पर like जरूर कर दीजेगा और इस वीडियो को आपके friends से सेर करना ना भूलियागा ठीके दोस्तों चलिए आगे मरते हैं देखे दोस्तों ये जो हमारा energy meter होता है इसमें जो पहला terminal और जो दूसरा terminal होता है इसमें हमें face supply और neutral supply देना पड़ता है पहले terminal पे हम face supply देते हैं और दूसरे terminal पे neutral supply देते हैं तो यहाँ पे हमने connection कर दिया ये दोनों wire हमारे incoming power supply हो जाएंगे जो की हमारे electric pole से आ रहे हैं अब ये जो हमारा energy meter है इसका जो तीसरा terminal है ये वाली ठीक है ये हमारा outgoing neutral supply होता है तो यहाँ से हमें एक wire को connect करेंगे और इसको लिया के MCV के साथ connect कर देंगे तो ये जो हमारा energy meter है इसका जो चौथा नंबर का terminal है ये वाली यहाँ से हमें फे सप्लाई मिलता है तो यहाँ से एक wire को connect करेंगे और इसको भी लिया के MCV को incoming power supply दे देंगे अब ये जो हमारा MCV है इसके outgoing terminal से एक wire को connect करेंगे और इसको RCCV के साथ loop कर देंगे यानि कि RCCV को incoming power supply दे देंगे ठीके इसी पगासे neutral supply को भी कर देंगे तो ये जो हमारा RCCV था इसको incoming power supply मिल गया अब ये जो हमारा RCCV है इसका जो neutral supply का outgoing terminal है यानि कि ये वाली इस terminal से एक wire को connect करना है और इसको ले जाके हमें इस bus bar के साथ connect कर देंगे तो यहां से एक wire को connect किया और इसको लिया के bus bar के साथ connection कर दिये अब ये जो हमारा दूसरा terminal है इस terminal से हमें face supply का outgoing मिलता है तो यहां से एक wire को connect करेंगे और इसको लिया के सभी MCV के साथ connection कर देंगे यहाँ पर हमने एक MCB को incoming power supply नहीं दिये इसको incoming power supply इसलिए नहीं दिये क्योंकि इस MCB का उप्योंग हम inverter के लिए करेंगे ठीक है तो यहाँ पर हमारे जितने भी MCB थे इनको हमने face supply के दोरा correction कर दिये हैं अब देखिए यहाँ पर जो हमारा inverter है दोस्तों इसमें हमें दोर प्रकार का incoming power supply देना पड़ता है पहला तो battery से incoming power supply और दूसरा man power supply ठीक है तो यहाँ पर हम battery के दोरा incoming power supply दे देते हैं तो दोस्तों देखिए जो हमारा inverter होता है उसमें आपको तीन wire मिल जाएंगे ठीक है एक red wire एक black wire और एक cable मेरेगा तो यह जो हमारा red wire होता है यह हमारा positive wire होती है तो इसको हम क्या करते हैं कि battery के positive terminal के साथ करनेक कर देते हैं ठीक है उसके बार यह जो हमारा black wire है उसको हम battery के negative terminal के साथ करनेक कर देंगे ठीक है दोस्तों दोस्तों यह जो हमारा cable है यह cable हमारा incoming power supply होती है ठीक है और इसको लिया करे साथ करेंगे दोस्तों यहां पे मैंने प्लग्टोप का कर्णेक्शन को एक्ष्प्रेंड नहीं किया हूँ मुझे उमीड है कि आपको क्रेक्शन आता ही होगा ठीक है चलिए आगे मरते हैं दोस्तों देखिए यह जो हमारा इंवर्टर था इसको हमने incoming power supply देती है बैटरी के द्वारा और main power supply के द्वार आप यह जो हमारा inverter है इसके outgoing power supply लेना है तो outgoing power supply लेने के लिए यहाँ पर हम 3 print plug top का इस्तमाल करेंगे दोस्तों एक चीज़ हमेसा याद रखिएगा हम inverter से के अवर face supply का outgoing लेते हैं ठीक है neutral supply का outgoing का इस्तमाल नहीं करते हैं हमारा जो main power supply का जो neutral supply है वही काम आ जाएगा आपको inverter के condition में भी तो हम क्यार करेंगे कि यह जो हमारा plug top है इसका जो दहिना pin है यानि कि यह वाली इस pin से एक वार को connect करेंगे और इसको लिया कि हमारा जो यह inverter वाली mcb है इसके साथ connect कर देंगे तो यह जो हमारा mcb था इसको incoming power supply मिल गया है अब हमें इन सभी switchboard में connection करना है दोस्तों यह जो हमारा switchboard है इसमें हमें दो प्रकार का power supply लेकि जाना है एक तो main power supply करेंगे दोस्तों देख लिजिए दोस्तों wiring करने से पहले यहां पर हम decide कर लेते हैं कि किस electrical equipment को हमें normal power supply से चलाना है और किसको inverter के द्वारा ठीक है तो यहां पर हमाल लेते हैं कि जो हमारा fan है और यह जो हमारा LED bulb है इभी को हमें inverter के power supply के द्वारा चलाना है और यह जो हमारा LED bulb है इसको हमें normal power supply द्वारा चलाना है ठीक है same to same बाकिर रूम में करेंगे यह fan और यह बल्ब हमारा inverter के द्वारा चलेगा और यह हमारा normal power supply के द्वारा ठीक है इसी पकास से यह fan और यह बल्ब हमारा inverter के द्वारा और यह यह हमारा जो LED बल्ब है और यह जो सोकेट है उसको हम normal power supply के दोला connect करेंगे ठीके दोस्तों चलिए तो कैसे वाइडिंग करेंगे देख लिजिए तो देखिए दोस्तों यह जो हमारा रूम नमर वन है इसमें मैंकर्मेंग पार सप्लमीन मैन वाली लिए दोस्तों यह जो हमारा م divisions ओड़ाकरो के सब्सक्राइब और इसको लिजए इस बढ़ को फैस अप्लाइक देढ़े तो इस बंप को हम यद्लै चालू करना चाहिए तो इस much को प्रेस करके चालू कर सकते हैं दूस्तों अभि यह जो दूसरा स्विच फो हम इस सोगेट को Rough के लिए भाइल करनेगे इस सप्राइब होज जाएगे तो यहां पे पर देख सकते हो कि यह जो हमारा बल्ब है और यह जो सोकेटेक उसको हमने normal power supply के द्वारा connection कर दिये इसी प्रकास से हम Room no.2 में connection करेंगे तो कैसे करेंगे देख लिजे यह जो हमारा दूसरा mcb है इस mcb से कवार्य को connect करेंगे और इसको लिया के साथ connect कर तो यानि कि इस switch को हमने incoming power supply दे दिये अब यह जो switch था इसके दोरा हम इस bulb को control करेंगे तो क्या करेंगे इसके और गोईंटर्मनल से एक बाइर को connect करेंगे और इस bulb को face supply दे देंगे तिके अब यह जो दूसरा switch है इसके दोरा में इस socket को control करना है तो हम क्या करेंगे यहां से एक बाइर को look करके इसको incoming power supply दे देंगे और इसके और गोईंटर्मनल से एक बाइर को connect करके इस socket को incoming power supply देंगे फेज सपव्लाइगे इस ही प्रेकाव से यह जो हमारा row number 3 है इसको हम correction करेंगे तो इसके लिए हम करते हैं जो हमारा तीसरा MCVA इसका उप्योग करेंगे तो यहां से एक बार को कनेक किये और इसको ले जाके हमारा जो स्विच बॉर्ड है उसको incoming power supply दे दूँगा ठीक है अब यह जो स्विच है उसके दोर हम इस बल्प को कंट्रोल करेंगे तो यहां से करके इस बल्प को फैस सप्लाइब दे दूगा अब यह जो स्विच के दौर करेंगे तो इसको incoming power supply यहां से लुप करके कर देंगे अब इसका जो और वहां से को करेंगे और इस स्विच बल्प करेंगे यह जो स्विच बल्प करेंगे तो हम क्या करना है तो हम क्या करेंगे यह जो सब्सक्राइब यहां से वायर को करने करेंगे अब यह जो दूसरा स्विच इस स्विच का उप्योंग हम सोगेट के करेंगे तो क्या करेंगे इसके है इसको हम incoming power supply यहां से wire को loop करके दे देंगे अब इसका जो आर्गोइंट terminal है वहां से wire को करने करके इस socket को face supply दे देंगे ठीक दोस्तों तो यहां पर जो हमारा main power supply थी उसका जो face supply है उसका connection complete हो गया है ठीक है दोस्तों अब यह जो हमारा switchboard है इस switchboard में हमें inverter का connection में करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि यह जो हमारा mcb है यानि कि जो mcb का उपयोग हमने inverter के लिए कि थे उसके अर्गोइं टर्मलन से क्वाइल को connect करेंगे और इसको लिए जाके इस switchboard के साथ connection कर देंगे हमने इस switch को incoming power supply करने के लिए तो हम क्या करेंगे इस switch के अर्गोइं टर्मलन से क्वाइल करने करेंगे और इसको ले जाके फैन को सप्लाइब देंगे तो यह जो हमारा फैन था इसको incoming power supply मिलिए inverter के दवारा ठीक है अब इस बल्ब को भी हमें inverter के द्वारा कंट्रोल करना है तो हम क्या करेंगे कि इस बल्ब का करेक्शन हम इस switch के द्वारा करेंगे ठीक है तो इस switch को incoming power supply देने के लिए यहां से एक वाइल को लूप करके इस switch को incoming power supply दे देंगे उसके बाद इसका जो और्गोइं टर्मलन है वहाँ से एक वायर को कनेक करके इस बल्ब को incoming power supply दे देंगे दोस्तों अब यह जो हमारा room number 3 है इसका connection करना है तो इसका connection करनी के क्लिए है कि यहाँ से कि करेंगे इस नंबर फीके जो स्विच बोड़ उसको इंकर्मिंग पाइर साफ़ाई देंगे अब यह जगेफ्य इसके द्वारर को करेंगे तो आप लेकर करेंगे नियूंग जो हमारा रगुलिटर है वहां से एक वार को कने करके इस बल्ब को incoming power supply दे देंगे ठीके दोस्तों तो यहां पे हमारा room number 3 का connection कम्प्रीट हो गया है अब हमें room number 2 का connection करना है अब यह जो हमारा room number 2 है इसको inverter की तोड़ा power supply देने के लिए यहां से एक वार को loop करेंगे और इसको लिया के किसी भी switch के सार connect कर देंगे ठीके दोस्तों यह जो हमारा switch है इसको उपयोग हम इस fan के लिए करेंगे ठीके तो इसका connection भी कर देते हैं same to same connection करेंगे तो यहां पर मैं explaining करता हूँ simply connection कर देता हूँ ठीके दोस्तों दोस्तों यह क्या करेंगे यहां से प्रविटर करेंगे और थिक्तव करेंगे तो इसके गलोग कर आना हम haya यहां से एक वायर को लूप करके लेके जाएंगे और ये जो हमारा switch था उसको incoming power supply देखेंगे बब इसका जो आर्गaları公 καने करके इस बुर्ग को फैस अप्लाई दे देंगे ठीके दोस्तों तो यहां पर हमारे जो फैस सप्लाई था इन वैन पार्वल स्था आई र इन सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो उसका लिंक में आपको कम्युनिटी टैप में दे दूंगा इस वीडियो का मेरे मेंबर सी डाउलड कर सकते हैं दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल का मेंबर सी अभी तक जोइन ने किया और यदि आप इस वीडियो का पीडिया फाइल डाउलोड कर सकते हैं उसके लिए अलग से एक दियागा है उनको चार्ज दोस्तों मुझे सबस्क्राइब करदेते हैं दोस्तों ये जा यहां से एक ब़ाइग को कनेक करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो बल्बे इसको निउट sharply רכगे देंगे दो यह जो मारा फैन है इसको भी हमें यह इसको निपडल सप्लाइगे को यहां से हमें न्यूटर सप्लाइगा कनेक्शन करना जाएंगे और यह जो हमारा फेन उसको न्यूटर सप्लाइगे त्वारा कनेक्शन कर देंगे स्पिन करेंगे तो यहां से यहां से हमारा नियोंटर सब्सक्री करनेंगे और नृटर सब्सक्राइब ए और यह जो हमारा बल्ब है उसको हमने में पाउर सप्लाई की दोरा कनेक्शन किये और दोनों को हमने सेम टू सेम न्यूटर सप्लाई दिये ठीक है यहाँ पर हम सेम टू सेम न्यूटर सप्लाई इस ती दिये क्योंकि हमारा जो न्यूटर सप्लाई है वह कौमा नहीं होता है तो हमें यहां पर inverter के दोला न्यूटर सप्लाई देने की अलग से जोट नहीं होती है हम मैंड पाउर सप्लाई वाली न्यूटर सप्लाई को इस्तेबाल कर सकते हैं ठीक है दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखिए दोस्तों यह जो हमारा सोकेट है इस सोकेट में भ करनेक्शन कर सकते हैं अब यह दोनों बुब करके हम दोनों को निटाश अप्लाई देने के अब यहां पर हमारा के लिए क्लिए हमारे घर में जो भी होता है वहां से एक वाल को कने करके लाएंगे और इसको लेamour के हमारा जो यह switch-board है इसका जो मोटा वाला पिन है उस pin के स्षार connection कर देंगे दोस्तों एक छीज़ हमें से याद रखेगा जो हमारा switch-board होती है उसमें जो मोटा पिन होती है उस pin में अर्फिं का connection करना था है दोस्तों यह जो हमारा switchboard है इस switchboard में भी हमें earthing का connection करना है तो यहां से एक wire को connect करके लाएंगे और यह जो हमारा motor वाला pin है उसको हम earthing के साथ connect कर देंगे ठीके दोस्तों तो कुछ इस प्रकाद से हम हमारे घर में manpower supply और inverter का connection करते हैं दोस्तों यदि आपको इस वीडियो पे किसी प्रकाद का doubt है तो आप comment box में comment करके पूछ सकते हैं I hope कि दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्रिस इस वीडियो पे like ज़रूर कर दीजेगा और आपके friends के साथ इस वीडियो को share करना ना बुलिएगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद